हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सभी लोगों का MS Access की नई क्लास में। ये हमारी MS Access की क्लास नंबर पाँच है और इस क्लास के अंदर मैं आप सभी लोगों को MS Access में क्वेरी बनाना सिखाने वाला हूँ। MS Access में क्वेरी बनाना काफ़ी इम्पोर्टेंट टॉपिक है, तो अगर आप एक्सेस बिल्कुल शुरू से सीख रहे हैं तो इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गुलाब और आप देख रहे हैं Gulab Guru computer smart class. Video पसंद आएगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब तो आप ज़रूर करिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने उसी फाइल को ओपन कर लिया है जिस फाइल पर हम लोग पिछली चार वीडियोस पर काम कर चुके हैं। अगर आपने उन चार वीडियोस को अभी नहीं देखा है तो आप उन चार वीडियोस को ज़रूर देख लीजिएगा, वो भी वीडियोस आपके बहुत काम की हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग क्वेरी बनाना सीखने वाले हैं। तो एक्सेस में क्वेरी बनाने से पहले हमें ये समझ लेना चाहिए कि आखिर क्वेरी बनाते क्यों हैं। तो आप सभी की जानकारी के लिए बता दूं कि क्वेरी हम लोग तब बनाते हैं और क्वेरी तब हमारे ज़्यादातर यूज़ में आती है जब हमको किसी डेटा में से कुछ ही फील्ड को जो है प्रिंट करना हो, कुछ ही फील्ड की जो है रिपोर्ट तैयार करनी हो। जैसे कि मान लीजिए ये डेटा है टेबल वन में और यहाँ पर जो है name, ID, course, fees, photo, ये सारी जो है फील्ड यहाँ पर इंसर्ट की गई है। ठीक है, अगर हम फॉर्म में भी देखेंगे तो सारी की सारी फील्ड आपको दिखाई दे रही हैं और जो हमने रिपोर्ट तैयार की थी रिपोर्ट में भी आप देखोगे यहाँ पर जो है सारे की सारी फील्ड दिखाई दे रही हैं। लेकिन हमसे ये कहा जाए सिर्फ नेम, कोर्स और यहाँ पर जो है सिर्फ फोटो का यहाँ पर रिपोर्ट तैयार करना है, फीस और स्टूडेंट आईडी हमें नहीं लेनी है, तो उस कंडीशन में हम क्वेरी का इस्तेमाल कर सकते हैं। जब मैं आपको इसे प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगा तो आपको और भी अच्छे तरीके से समझ में आएगा। फिलहाल सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि क्वेरी बनाते कैसे हैं। तो देखिए, क्वेरी बनाने के लिए आपको क्रिएट वाले टैब पर क्लिक करना है और यहाँ पर अदर वाले सेक्शन में क्वेरी विजार्ड का ऑप्शन मिल जाएगा, आप इस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद जो है इस तरीके से इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पर आपको कुछ भी छेड़खानी नहीं करनी है, सैंपल क्वेरी विजार्ड जो सेलेक्ट है उसी को रहने देना है, ओके पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर जो है आपके सामने काफी सारे फील्ड आ जाएंगी जो भी आपने टेबल बनाई होगी। आप चाहो तो यहाँ पर क्लिक करके अपनी टेबल को भी चेंज कर सकते हो। फिलहाल हमने एक ही टेबल बनाई है जिसकी वजह से जो है यहाँ पर टेबल वन ही आ रहा है। अगर आपने ज्यादा टेबल बनाई होगी तो आपकी वहाँ पर टेबल दिखाई देगी। इस टेबल के अंदर जो भी हमने फील्ड लिए हैं वो सारे के सारे फील्ड यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। अब हम इन फील्ड में से कौन से फील्ड का जो है इस्तेमाल करके क्वेरी तैयार करना चाहते हैं वो फील्ड यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। जैसे कि हमें सिर्फ नेम चाहिए तो हम नेम पर क्लिक करेंगे, कोर्स चाहिए तो कोर्स पर क्लिक करने के बाद इस वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो कोर्स भी आ जाएगा। इसके बाद अगर आपको फीस नहीं चाहिए, सिर्फ और सिर्फ फ़ोटो चाहिए तो फ़ोटो पर क्लिक करके आप जो है इस तरीके से भी यहाँ पर ऐड कर सकते हो। ठीक है, और अगर आप यहाँ से इन्हें हटाना भी चाहो, मान लीजिए आपने गलती से इसे सेलेक्ट कर लिया है, तो आप इस ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो एक एक करके आप जो है इन्हें यहाँ से जो आपने सेलेक्ट की है फील्ड को उनको हटा सकते हो, ठीक है। फिलहाल मैं सबसे पहले स्टूडेंट आईडी रख लेता हूँ, सारे फील्ड हम लोग लेने वाले हैं, लेकिन जब मैं क्वेरी, अ, तैयार कर दूंगा उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा कि हम लोग केवल कुछ ही फील्ड का इस्तेमाल करके रिपोर्ट भी तैयार कर सकते हैं, ठीक है। फिलहाल जैसा मैं कर रहा हूं ऐसा आप भी करिए। स्टूडेंट आईडी हम लोग लेंगे, इसके बाद नेम लेंगे, कोर्स लेंगे और यहाँ पर फीस लेंगे और फोटो लेंगे, ठीक है। इसके बाद हम नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको जो है कुछ भी नहीं करना है, जो ऑप्शन सेलेक्ट है बिल्कुल यही रहने देना है। फिर से आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। आपका जो है क्वेरी का यहाँ पर टाइटल आ जाएगा, आपको ये टाइटल ही रहने देना है। नीचे की साइड में आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, open the query view information और मॉडिफाई क्वेरी डिजाइन। अगर आप इस पर क्लिक कर दोगे तो आपको जो है क्वेरी डिजाइन करने का ऑप्शन मिलेगा और इस पर क्लिक करने के बाद आप व्यू देख सकते हो अपनी इन्फॉर्मेशन को। तो इसको एज it is रहने देते हैं, अभी मैं आपको बताऊंगा इसको आप मॉडिफाई कैसे कर सकते हो। इस पर क्लिक रहने देना है, इसके बाद हमको जो है फिनिश पर क्लिक कर देना है। फिनिश पर क्लिक करने के बाद देखिए ये क्वेरी हमारी बन करके आ गई है। अभी मैं आपको यहाँ पर लेके चलता हूँ होम पर और यहाँ पर मैं इसको लेके चलता हूँ डिजाइन व्यू में। अभी ये कौन सा व्यू है, डेटा शीट व्यू है और हम यहाँ पर डिजाइन व्यू पर क्लिक करेंगे तो देखिए डिजाइन व्यू में कुछ हमारी क्वेरी इस तरीके से दिखाई दे रही है, ठीक है। अब नीचे की साइड में आप देखोगे कि जो भी हमने फील्ड इंसर्ट किए हैं वो सभी में जो है ब्लू टिक लगा हुआ है, आप ये देख सकते हो, ठीक है। अब इसका मतलब ये है कि ये सारे के सारे फील्ड जो है यहाँ पर आ रहे हैं क्वेरी में, लेकिन हमको क्या काम करना है, सिर्फ हमको नेम चाहिए, स्टूडेंट आईडी नहीं चाहिए, तो हम इसको टिक करके हटा देंगे। नेम के नाम से हमको रिपोर्ट तैयार करनी है तो हम नेम वाला टिक रहने देंगे, कोर्स रहने देंगे, फीस को हटा देंगे और फोटो वाला रहने देंगे। इतना करने के बाद अब आप देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा रन का, ठीक है। कहाँ पर, डिजाइन वाले में ही आपको रन का ऑप्शन मिल जाएगा, आप इस पर क्लिक कर दीजिए, रन हो जाएगा। अब आप देखोगे टेबल वन की जो क्वेरी तैयार हुई थी वो नेम है, फिर कोर्स है और फोटो है। और अगर आप जो है किसी फील्ड को यहाँ से हटाना चाहते हो दोबारा से, या फिर किसी फील्ड को इसके अंदर ऐड करना चाहते हो, तो उसके लिए आपको फिर से जो है व्यू पर जाना है और इसके बाद जो है डिजाइन व्यू पर क्लिक करना है। जो भी फील्ड को आप लाना चाहते हो उस पर टिक कर दीजिए, जिस फील्ड को आपको हटाना है उसको जो है हटा दीजिए इस तरीके से, या फिर लाना है तो उस पर टिक करके फिर दोबारा से जो है रन पर क्लिक कर दीजिए, तो देखोगे वो फील्ड भी इसके अंदर ऐड हो जाएगी। अब आप इसके अंदर एक और कंडीशन रख सकते हो, जैसे कि आपको सिर्फ उन्हीं स्टूडेंट का यहाँ पर जो है क्वेरी चाहिए जो डीसीए कोर्स कर रहे हैं। तो आप क्या काम करोगे, होम टैब में व्यू पर क्लिक करिए, डिजाइन व्यू पर क्लिक करिए, कोर्स वाले सेक्शन में हमको आना है। ये देखिए कोर्स वाला सेक्शन है, इसमें हमको जो है क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद हमको जो है ब्रैकेट लगाना है ये वाला, और इसके बाद जो है हमको टाइप कर देना है डीसीए।
ठीक है, डी सी ए टाइप कर देना है, ब्रैकेट को बंद कर देना है। बस इतना करने के बाद हमको रन पर क्लिक कर देना है और आप देखोगे यहाँ पर जो है हमसे पैरामीटर मांगा जा रहा है डी सी ए का। तो हम जो है क्या काम करेंगे, यहाँ पर टाइप करेंगे डी सी ए और इसके बाद जो है ओके पर क्लिक करेंगे। तो देखिए जितने भी स्टूडेंट हमारे डी सी ए कर रहे हैं सिर्फ उन्हीं का यहाँ पर लिस्ट आया है, ठीक है। इसी तरीके से आप चाहो दोबारा से हम डिजाइन व्यू पर क्लिक करेंगे और दोबारा से अगर रन पर क्लिक करेंगे तो दोबारा से हमसे जो है पैरामीटर वैल्यू मांगा जा रहा है, देख सकते हो आप, ठीक है। अब अगर मुझे उन स्टूडेंट का यहाँ पर क्वेरी तैयार करना है जो स्टूडेंट ट्रिपल सी कर रहे हैं, तो मैं क्या काम करूँगा, ट्रिपल सी यहाँ पर टाइप कर दूंगा, ओके पर क्लिक कर दूंगा। तो देखिए उन्हीं स्टूडेंट का लिस्ट सिर्फ यहाँ पर आया है जो लोग ट्रिपल सी कर रहे हैं, देख रहे हो आप। और अगर आप जो है इसे हटाना चाहते हो जो हमने पैरामीटर सेट किया है, तो आपको व्यू पर जाकर डिजाइन व्यू पर जाकर के ये जो हमने नीचे की साइड में पैरामीटर को सेट किया है इसको हम हटा देंगे तो ये हट जाएगा। इसके बाद रन पर क्लिक कर देंगे तो देखिए सेम पहले जैसा जो है रन हो जाएगा, ठीक है। अब हम क्या काम करते हैं कि यहाँ से फीस वाले ये जो फील्ड है इसको पूरा पूरा हटा देते हैं, क्योंकि हमें सिर्फ नेम, कोर्स और फोटो का रिपोर्ट तैयार करना है, क्वेरी की रिपोर्ट तैयार करनी है। तो कैसे करना है, ठीक है। जैसे कि मैं यहाँ पर आता हूँ, डिजाइन व्यू पर हम क्लिक करेंगे, यहाँ से हम फीस को हटा देंगे। फीस को मैंने अनचेक कर दिया, यहाँ पर रन पर क्लिक करेंगे तो देखिए फीस यहाँ से हट चुका है। अब हमारी ये जो क्वेरी हमने तैयार की है इसको कंट्रोल एस से सेव कर लेंगे और इस क्वेरी का हम लोग रिपोर्ट तैयार करेंगे। तो रिपोर्ट तैयार करने के लिए हम क्रिएट टैब पर क्लिक करेंगे। क्रिएट टैब पर क्लिक करने के बाद रिपोर्ट्स वाले सेक्शन के अंदर आपको रिपोर्ट वाला एक बटन मिलेगा, आप ये देख सकते हो ऑप्शन है, आपको इस पर बस क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही देखिए जो हमने क्वेरी तैयार की थी उसके बेस पर जो है यहाँ पर ये रिपोर्ट बन करके आ चुकी है, जिसमें सिर्फ और सिर्फ नेम है, कोर्स है और फोटो ही आया है। आप ये देख सकते हो। हमने क्वेरी जब बनाई थी तो हमने यही तीन फील्ड लिए थे और इसी फील्ड, ये जो हमने क्वेरी में फील्ड ली है, इन्हीं फील्ड का हमें अगर रिपोर्ट तैयार करना है तो हमने यहाँ पर जो है वो भी तैयार कर दिया है। अब हम आराम से इसे प्रिंट करके अपने बॉस को दे सकते हैं या फिर जो भी हमें ज़रूरत है उसके अकॉर्डिंग इसको यूज़ कर सकते हैं। समझ में आ रहा है किस तरीके से हमने क्वेरी बना करके रिपोर्ट बनानी है, ये आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब मैं आपको एक और चीज़ बता देता हूँ कि क्वेरी विजार्ड तो हमने बनाना सीख लिया है, इसी के अंदर आपको एक और ऑप्शन मिलेगा क्वेरी डिजाइन का। तो देखिए क्वेरी विजार्ड में क्या होता है कि आप जब इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप जो है विजार्ड के जरिए क्वेरी बना सकते हो। लेकिन क्वेरी डिजाइन में क्या होगा कि जब आप इस पर क्लिक करोगे तो खुद से आपको जो है यहाँ पर क्वेरी डिजाइन करने का ऑप्शन मिल जाएगा, जिसमें आपको सबसे पहले टेबल को सेलेक्ट करना होगा, ऐड पर क्लिक करना होगा, टेबल यहाँ पर आ जाएगी। ये जो टेबल का ऑप्शन दिखाई दे रहा है यहाँ से इसको हटा दीजिए। इस टेबल के अंदर जितने भी फील्ड होंगे वो सारे के सारे आ जाएंगे। जिन भी फील्ड का आप क्वेरी तैयार करना चाहते हो बस उस पर क्लिक करिए तो वो यहाँ पर इंसर्ट होता चला जाएगा। देख सकते हो आप, पहले हमने लिया कोर्स नेम, फिर लिया हमने कोर्स, फिर लिया हमने फीस और फिर मैंने लिया फोटो, चार मैंने ले लिया है। इस तरीके से हमारा ये जो है क्वेरी तैयार हो रहा है। अभी ये ये जो है डिज़ाइन व्यू पे है। अगर हम डेटा सेट व्यू पे जाके देखेंगे तो देखिए क्वेरी हमने यहाँ पर तैयार कर दी है। कहाँ से तैयार कर दी है? क्वेरी डिज़ाइन से हमने जो है यहाँ पर क्वेरी डिज़ाइन कर दी है। तो इस तरीके से भी आप जो है क्वेरी डिज़ाइन ऑप्शन को यूज़ कर सकते हो। फिलहाल हमने पहले से ही एक क्वेरी तैयार करके रखी है तो हमको इसकी ज़रूरत नहीं है, जिसकी वजह से हम यहाँ से जो है इस क्वेरी को हटा देंगे। यहाँ पर नो पर क्लिक कर देंगे तो ये जो क्वेरी थी हमारी वो सेव नहीं होगी। और आप चाहो तो इसको भी जो है यहाँ से हटा सकते हो। यहाँ से हटा दोगे तो नो पर क्लिक कर दोगे वो भी हट जाएगा, ठीक है। और इसको जो है कंट्रोल एस से सेव कर देंगे। तो फिलहाल इस वीडियो के अंदर मैंने आपको क्वेरी कैसे बना सकते हो, क्वेरी को कैसे डिजाइन कर सकते हो और क्वेरी बनाने के बाद उसकी रिपोर्ट कैसे तैयार कर सकते हो, इसके बारे में जानकारी बताई है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को आप ज़रूर लाइक करिएगा, साथ में आप अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर करिएगा ताकि उनका भी फायदा हो सके। और चैनल पे अगर पहली बार हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो बहुत बड़ी गलती कर रहे हो यार, सब्सक्राइब करो तभी तो आप हमारी नई नई वीडियोस देख पाओगे। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।